क्लास चौथी के बच्चों के लिए पाठ संख्या ग्यारह पे जो कविता है कुत्ते की सीख, उसे मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। बच्चों, पाठ संख्या ग्यारह को आप खोल लें, पाठ्यपुस्तक को खोल लें और वहाँ पे आप देखें, आपको दिखाई देगा एक कविता। उस कविता का नाम है कुत्ते की सीख। ठीक है? तो मैं इसे पढ़ता हूँ और आप सबको भी पीछे पीछे दोहराना है। ठीक है? वन में एक घनी झुरमुट थी जिसके भीतर जाकर खरहा एक रहा करता था सबकी आँख बचाकर। वाह, खरहा मने खरगोश, वन मने जंगल। झुरमुट आप लोग समझते हैं, जो झाड़ियाँ होती है उसको हम लोग झाड़ी या झुरमुट कहते हैं, है ना? तो वन में एक घनी झुरमुट थी। झुरमुट कैसी थी? घनी थी। वन में एक घनी झुरमुट थी जिसके भीतर जाकर खरहा एक रहा करता था सबकी आँख बचाकर। देखो बच्चों, खरहा एक छोटा सा बहुत ही दुर्बल जीव है। हालाँकि यह बहुत तेज़ी से दौड़ सकता है, लेकिन सभी दूसरे जानवरों से यह डरता भी है, तो इसे सबकी आँख से बचा करके रहना ही पड़ता है, नहीं तो दूसरे कोई भी जानवर इसको मार के खा जाएंगे। ठीक है? तो फिर से सुनिए। वन में एक घनी झुरमुट थी जिसके भीतर जाकर खरहा एक रहा करता था सबकी आंख बचाकर। फुदक फुदक फुनगियाँ घास की चुन चुन कर खाता था, देख दूर से लोगों को झुरमुट में छिप जाता था। एक रोज आया उस वन में कुत्ता एक शिकारी, लगा छानने सूंघ सूंघ कर वन की झाड़ी झाड़ी। आखिर वह झुरमुट भी आई जो खरहे का घर थी, मगर खैर उस बेचारे की लंबी अभी उम्र थी। वाह, कविता तो बहुत राइमिंग है बच्चों, समझते भी जाइए थोड़ा। फुदक फुदक फुनगियाँ घास की चुन चुन कर खाता था। बच्चों, खरहा जो है, खरगोश जो है, रैबिट जो है, वो फुदकता तो है ही, और क्या करता है वो? फुदक फुदक कर फुनगियाँ घास की, घास की फुनगी खाएगा वो, मतलब जो मुलायम मुलायम घास है वही खाता है, है ना। इसको और कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं चाहिए खाने के लिए, इसको भात दाल तरकारी नहीं चाहिए, है ना। और इसको खाने के लिए कोई मुर्ग मसल्लम भी नहीं चाहिए। बेचारा बहुत सीधा साधा जीव है और सीधा साधा सीधी सादी चीज़ भी वो खाता है। इसको रसगुल्ला और पंतुआ भी नहीं चाहिए, है ना।
हमारी तरह। तो चलिए, फुदक फुदक फुनगिया घास की चुन चुन कर खाता था, देख दूर से लोगों को झुरमुट में छिप जाता था। एक रोज आया उस वन में कुत्ता एक शिकारी, लगा छानने सूंघ सूंघ कर वन की झाड़ी झाड़ी। तो एक बार ऐसा हुआ बच्चों कि उस वन में एक कुत्ता आ गया, और वो भी कैसा कुत्ता, शिकारी कुत्ता, है ना, हंटिंग डॉग जिसको बोलते हैं, वही खतरनाक वाला। और आ कर के आपको पता है कि कुत्ता सूंघने में बहुत तेज होता है, वो किसी भी स्थान को सूंघ लेगा और पता कर लेगा कि कहाँ कौन सा उसके खाने पीने की चीज़ है और कहाँ उसका कोई शत्रु है कि मित्र है, कहाँ उसका अपना आदमी है, वो सब जान जाता है कुत्ता। तो चलिए, एक रोज आया उस वन में कुत्ता एक शिकारी, लगा छानने सूंघ सूंघ कर वन की झाड़ी झाड़ी। आखिर वह झुरमुट भी आई जो खरहे का घर थी, मगर खैर उस बेचारे की लंबी अभी उम्र थी। ओ, मामला तो गड़बड़ है बच्चों। अब उस झुरमुट के पास भी आ गया वह कौन, शिकारी कुत्ता। लेकिन इसमें यह भी लिखा हुआ है, मगर खैर उस बेचारे की लंबी अभी उम्र थी। लेकिन अभी लंबी उम्र थी, बेचारा वो वहाँ से कूद, देखिए फोटो भी आप देख सकते हैं कैसे कूद के भागा हुआ है। कुत्ते की, की जो लगी सांस खरहा सोते से जागा, देख पीठ पर खड़ा काल को जान लिए वह भागा। वाह, कितना राइमिंग कविता है बच्चों, इसको याद करिए, कंठस्थ करिए। कुत्ते की जो लगी सांस खरहा सोते से भागा, माने कुत्ते की जो सांस, कुत्ता हाँफ रहा होगा या सांस ले रहा होगा जोर जोर से, तो खरहा को भी, खरहा का भी कान बहुत तेज होता है बच्चों, आवाज़ सुना और वहाँ उसने कान को खड़ा किया और देख पीठ पर काल खड़ा, खड़ा काल को, काल माने क्या, मृत्यु है ना, वो तो उसके लिए मार के खा जाएगा वो। तो वहाँ से वो जान लिए वो भागा। जान लिए वो भागा का मतलब क्या होता है, इसका जान कोई लेके नहीं भागता है, लेकिन हाँ जो भागा तो जान लेके ही ना भागा, उसको उसने बचने की कोशिश की, यही कहने का मतलब है। झपटा पंजा तान मगर खरहे को पकड़ ना पाकर, पीछे पीछे दौड़ पड़ा कुत्ता भी जोर लगाकर। वाह, कितनी राइमिंग है कविता में, कितना लय है। झपटा पंजा तान मगर खरहे को पकड़ ना पाकर, पीछे पीछे दौड़ पड़ा कुत्ता भी जोर लगाकर। चार मिनट तक खुले खेत में रही दौड़ यह जारी, इतने में आ गई सामने घनी कटीली झाड़ी। मगर एक छलांग गया छिप खरहा बीहड़ बन में, इधर उधर कुछ सूंघ फिर कुत्ता निराश हो मन में। एक लोमड़ी देख रही थी यह सब खड़ी किनारे, कुत्ते से बोली मामा तुम तो खरहे से हारे।
इतनी मोटी देह लिए हो फिर भी थक जाते हो, बन के छोटे जीव जंतु को भी न पकड़ पाते हो। कुत्ता हंसा, अरे दीवानी तू नाहक बकती है, इसमें है जो भेद उसे तू समझ नहीं सकती है। मैं तो दौड़ रहा था केवल दिन का भोजन पाने, लेकिन खरहा भाग रहा था अपनी जान बचाने। कहते हैं सब शास्त्र कमाओ रोटी जान बचाकर, पर संकट में प्राण बचाओ सारी शक्ति लगाकर। बच्चों, अब इसको थोड़ा सा मैं कहानी की तरह आपको बता रहा हूँ, बाद में क्या हुआ। झपटा पंजा तान मगर खरहे को पकड़ न पाकर, जब खरा जब नहीं पकड़ाया तो उसके पीछे पीछे दौड़ा कुत्ता, पीछे पीछे दौड़ पड़ा कुत्ता भी जोर लगाकर। ये तो समझ गए आप लोग। चार मिनट तक खुले खेत में रही दौड़ यह जारी, चार मिनट तक एकदम आगा पीछा दौड़ धूप चलता रहा। इतने में आ गई सामने घनी कटीली झाड़ी, आप समझ गए होंगे। भरकर एक छलांग गया छिप खरहा बीहड़ बन में, वन माने जंगल, बीहड़ बन में वो भाग गया खरहा। इधर उधर कुछ सूंघ फिर कुत्ता निराश हो मन में, कुत्ता पकड़ नहीं पाया बच्चों उसको। एक लोमड़ी देख रही थी यह सब खड़ी किनारे, कुत्ते से बोली मामा तुम तो खरे से हारे। बोली कि कैसे हो जी तुम मामा, तुम तो खरे से हार गए, रैबिट से हार गए, खरगोश से तो तुम हारे हो। इतनी मोटी देह लिए हो फिर भी थक जाते हो, बन के छोटे जीव जंतु को भी न पकड़ पाते हो, तुम जंगल के छोटे छोटे जंतुओं को भी नहीं पकड़ पाते हो, तुम क्या बिना मतलब के मोटे तगड़े हो, शिकारी कुत्ता कहलाते हो। कुत्ता हंसा, कुत्ता हंस दिया, बोला अरे दीवानी तू ना हक बकती है, इसमें है जो भेद उसे तू समझ नहीं सकती है। मैं तो दौड़ रहा था केवल दिन का भोजन पाने, लेकिन खरा भाग रहा था अपनी जान बचाने। बात समझो बच्चों, यदि कुत्ता खरगोश को पकड़ लेता तो कुत्ते को क्या मिलता, एक टाइम का भोजन मिलता, उसको खा लेता, बस काम खत्म हो जाता। लेकिन खरहा किस लिए भाग रहा था? खरहा भाग रहा था अपनी जान बचाने के लिए। यही तो भेद है। कहते हैं सब शास्त्र कमाओ रोटी जान बचाकर, पर संकट में प्राण बचाओ सारी शक्ति लगाकर। मतलब ठीक है, मेहनत करो, रोटी कमाने के लिए खूब मेहनत करो, जितना हो सके उतना मेहनत करो, लेकिन जब प्राण बचाने का समय आए ना तो मेहनत नहीं, पूरी शक्ति लगा दो, पूरा दमखम लगा दो। यही इस कविता का भावार्थ भी है और यही हम लोगों को समझना भी है।
है ना, कि जीवन रक्षा से बढ़कर और कोई चीज़ नहीं है। फिर से मैं एक बार पढ़ देता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिए। वन में एक घनी झुरमुट थी जिसके भीतर जाकर खरा एक रहा करता था सबकी आंख बचाकर। फुदक फुदक फुनगियाँ घास की चुन चुन कर खाता था, देख दूर से लोगों को झुरमुट में छिप जाता था। रो एक रोज आया उस वन में कुत्ता एक शिकारी, लगा छानने सूंघ सूंघ वन की झाड़ी झाड़ी। आखिर वह झुरमुट भी आई जो खरे का घर थी, मगर खैर उस बेचारे की लंबी अभी उम्र थी। कुत्ते की जो लगी सांस खरहा सोते से जागा, देख पीठ पर खड़ा काल को जान लिए वह भागा। झपटा पंजा तान मगर खरे को पकड़ न पाकर, पीछे पीछे दौड़ पड़ा कुत्ता भी जोर लगाकर। चार मिनट तक खुले खेत में रही दौड़ यह जारी, इतने में आ गई सामने घनी कटीली झाड़ी। भरकर एक छलांग गया छिप खरा बीहड़ बन में, इधर उधर को सूंघ फिर कुत्ता निराश हो मन में। एक लोमड़ी देख रही थी यह सब खड़ी किनारे, कुत्ते से बोली मामा तुम तो खरे से हारे, इतनी मोटी देह लिए हो फिर भी थक जाते हो, बन के छोटे जीव जंतु को भी न पकड़ पाते हो। कुत्ता हंसा अरे दीवानी तू ना हक भागती है, इसमें है जो भेद उसे तू समझ नहीं सकती है। मैं तो दौड़ रहा था केवल दिन का भोजन पाने, लेकिन खरा भाग रहा था अपनी जान बचाने। कहते हैं सब शास्त्र कमाओ रोटी जान बचाकर, पर संकट में प्राण बचाओ सारी शक्ति लगाकर। तो बच्चों कविता तो बहुत अच्छी है, इसको आप लोग याद करिए पहले, फिर बाद में मैं इसे समझाता हूँ, है ना।